Hello friends, my name is Rachna Nawani, welcome to Bio Chem tutorial. आज के लेक्चर में हम एमाइन की केमिकल प्रॉपर्टीज़ पढ़ेंगे, जिसमें कि हमने प्रीवियस लेक्चर में भी एमाइंस की इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन पढ़ी थी, जिसमें कि हमने ब्रोमिनेशन को पढ़ा था। आज के लेक्चर में हम Nitration एंड sulphonation को डिस्कस करेंगे। Nitration, nitration means addition of H N O three, nitric acid, ठीक है। तो एनिलीन की Nitration के, अ, H N O three means aniline का जब हम Nitration कराते हैं तो एनिलीन का Nitration कराने पर aniline ortho, meta and para product की फॉर्मेशन करता है, ठीक है। ऑर्थो, मेटा एंड पैरा तीनों ही प्रोडक्ट की फॉर्मेशन करता है। ये हमने प्रीवियस लेक्चर में भी डिस्कस करा था कि एनिलीन अगर, अ, पॉजिटिव रेजोनेंस को शो करते हैं तो मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप पर जाकर के जुड़ते हैं। अगर एनिलीन पॉजिटिव इफेक्ट को शो करते हैं तो वो केवल ऑर्थो एंड पैरा प्रोडक्ट की फॉर्मेशन करते हैं। अगर नेगेटिव रेजोनेंस को शो करते हैं तो वो मेटा प्रोडक्ट की भी फॉर्मेशन करते हैं। यहाँ पर हमने ब्रोमिनेशन में प्रीवियस लेक्चर में ब्रोमिनेशन में ये पढ़ा था कि ब्रोमिनेशन में जो हमारे पास एनिलीन था, एनिलीन का ब्रोमिनेशन कराने पर ortho, meta and para product की फॉर्मेशन करते हैं। In case of nitration, nitration में ऑर्थो प्रोडक्ट अलग बनता है, पैरा प्रोडक्ट अलग बनता है और मेटा प्रोडक्ट अलग बनता है। तीनों ही प्रोडक्ट की अलग-अलग फॉर्मेशन होती है। लेकिन इसकी इस रिएक्टिविटी या इसकी इस एक्टिविटी को कम करने के लिए हम फिर यहाँ पर भी एसाइलेशन के प्रोसेस कराते हैं, उसको एसिड एनहाइड्राइड के साथ रिएक्शन कराते हैं। जब हम एसिड एनहाइड्राइड के साथ रिएक्शन कराते हैं तो हमारे पास जो ये एनिलीन होता है नाइट्रिक एसिड के साथ रिएक्शन करने पर <clears throat> तब हमारे पास ऑर्थो प्रोडक्ट की फॉर्मेशन होती है। तो हम रिएक्शन करेंगे। First is nitration. Nitration means addition of nitric acid, nitric acid means H N O three, ठीक है। तो देखिएगा रिएक्शन में क्या होता है। हमारे पास क्या है, एनिलीन है। एनिलीन की रिएक्शन हमने कंसंट्रेट एच एन ओ थ्री के साथ करानी है और किसकी प्रेजेंस में, कंसंट्रेट एच टू एस ओ फोर की प्रेजेंस में। तो यहाँ पर क्या होगा, Nitration होगा। Nitration होगा, तीनों एक बारी ortho meta and para product की फॉर्मेशन नहीं होगी, ortho meta and para product अलग-अलग फॉर्मेशन होती है। आप देखिएगा कैसे, ये एनिलीन है, This is ortho product, ortho nitro aniline पढ़ेंगे हम इसको। नेक्स्ट है आपके पास ये भी, यहाँ पर भी आपके पास एनिलीन की फॉर्मेशन हो गई, यहाँ पर एनिलीन की फॉर्मेशन हो गई, यहाँ पर क्या बन गया मेटा, तो मेटा नाइट्रो एनिलीन की फॉर्मेशन हो गई, this is meta product. Plus ये भी आपके पास एनिलीन बना देते हैं हम रिंग में, और यहाँ पर आपके पास पैरा प्रोडक्ट की फॉर्मेशन होती है, तो इसको हम क्या पढ़ेंगे, para nitro, this is para product. Ortho meta and para product की फॉर्मेशन करती है। पैरा प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन थोड़ा कम होती है, ऑर्थो और मेटा प्रोडक्ट की फॉर्मेशन इसकी लगभग 40 और 50% फॉर्मेशन होती है। तो आपके पास ये तीनों ही प्रोडक्ट के हमारे पास अलग-अलग फॉर्मेशन होती है। कब होती है? जब हम Nitration कराते हैं। किसका Nitration करा रहे हैं? एनिलीन का Nitration करा रहे हैं। Nitration किसका, किसकी प्रेजेंस में होता है? Nitration concentrate H N O three and H two S O four की दोनों ही कंसनट्रेटेड हैं हमारे पास, तो इनकी प्रेजेंस में Nitration होता है। Nitration H N O three के साथ होता है, तो क्या एलिमिनेट हो रहा होगा यहाँ से बाहर? वाटर मॉलिक्यूल बाहर हो रहा होगा, ठीक है। एन ओ टू यहाँ पर जुड़ गया। अगर हम एच एन ओ थ्री को H O N O two लिखेंगे तब भी तो आपके पास सेम है, तो एन ओ टू ग्रुप यहाँ पर हाइड्रोजन को रिप्लेस करके यहाँ पर एन ओ टू जुड़ गया, एच टू ओ बाहर रिमूव हो जाता है। तो ortho, meta and para product की फॉर्मेशन होती है। अब हम देख रहे हैं रिएक्शन में हमारे पास ऑर्थो भी बन गया, पैरा भी बन गया, मेटा भी बन गया, तीनों के तीनों बनते। तो हमने ब्रोमिनेशन के केस में भी इसकी रिएक्टिविटी को कम करने के लिए क्या कराया, इसकी reaction acidic anhydride, acid anhydride के साथ कराते। अब Nitration के लिए नेक्स्ट स्टेप क्या होगा हमारे पास, एसाइलेशन। अब देखिएगा एसाइलेशन में क्या होगा। एसाइलेशन में ये एनिलीन, ये हमारे पास एनिलीन है। एनिलीन क्या करेगा एसाइलेशन में, एसाइलेशन में C H three C double bond O and O and C H three C O, ठीक है, ये आपके पास एसिड एनहाइड्राइड है, एसिटिक एनहाइड्राइड, ठीक है। तो आपकी इसकी रिएक्शन किसके साथ होगी, अब हमने ये प्रीवियस लेक्चर में भी पढ़ा था। इसकी reaction C H three C O group क्या होगा, <clears throat> इसके एक हाइड्रोजन को रिप्लेस करके यहाँ पर जुड़ जाएगा। तो हम रिएक्शन करेंगे एन एच, अब क्या आएगा, एक हाइड्रोजन सब्सटीट्यूट हो रहा है, N H C, C double bond O and C H three, ये प्रोडक्ट यहाँ पर बना, plus C H three C O, देखिएगा C H three C O N O, एक हाइड्रोजन यहाँ से सब्सटीट्यूट हो रहा है ना, <clears throat> तो यहाँ पर देखिएगा C H three C O N O N H, तो माइनस क्या लिख दूँ यहाँ पर, C H three C O H बाहर रिप्लेस हो जा रहा है, <coughs> sorry plus C H three C O H, यहाँ पर एसिड की भी फॉर्मेशन हो गई, लेकिन हमारे पास ये मेन प्रोडक्ट है। अब इसकी रिएक्शन हमने किसके साथ करानी है, इसकी रिएक्शन हमने एच एन ओ थ्री के साथ करानी है। वो एच एन ओ थ्री क्या है, कंसंट्रेट एच एन ओ थ्री के साथ रिएक्शन होगी। कंसंट्रेट एच एन ओ थ्री के साथ रिएक्शन होने पर अब क्या होता है, आप देखिएगा यहाँ पर इसको हटा देते हैं, इस रिएक्शन को आगे ही बढ़ाएंगे यहाँ पर, ठीक है। किसके साथ रिएक्शन कराना है, कंसंट्रेट एच एन ओ थ्री, ठीक है। तो एच एन ओ थ्री को H O N O two में हमने तोड़ दिया यहाँ पर आपको रिएक्शन समझ, समझ, समझने के लिए। ये एन ओ टू को रूप क्या करेगा, यहाँ से, यहाँ से क्या करेगा, एक हाइड्रोजन को रिप्लेस करेगा, ठीक है। और यहाँ पर ये ओ एच कहाँ से जाके जुड़ेगा, यहाँ पर जाकर के जुड़ जाएगा। तो देखिएगा क्या फॉर्मेशन हो गई, एन एच, ठीक है, एन एच, इसको पहले हम ऐसे ही रहने देते हैं, C O and C H three, ठीक। अब देखिएगा आगे क्या हुआ, अब ये एन ओ टू ग्रुप यहाँ पर जुड़ गया। फिर क्या करेंगे हम, इसका लास्ट स्टेप में इसका हम हाइड्रोलिसिस करेंगे। क्या करेंगे बच्चों, इसका हम हाइड्रोलिसिस करेंगे। तो हाइड्रोलिसिस करने पर क्या प्रोडक्ट की फॉर्मेशन होती है, एन एच, ठीक है। हाइड्रोलिसिस करने पर ये हाइड्रोजन यहाँ पर जुड़ जाएगा, ठीक है, एन एच, और इसको क्या करेगा, रिप्लेस कर देगा। तो क्या बन गया, एन एच टू, ठीक है। और यहाँ पर आपके पास एन ओ टू ग्रुप तो सेम है ही, ठीक है। और ये वाला ओ एच इसके साथ जा कर के क्या होता है, जुड़ जाता है, प्लस किसकी फॉर्मेशन होगी, C H three C double bond O N O H, C H three C O O H लिख देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर भी क्या होती है, एसिड की फॉर्मेशन होती है, यहाँ पर नाइट्रो एनिलीन की फॉर्मेशन होती है। दिस इज मेटा प्रोडक्ट या मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप पर नाइट्रो ग्रुप जुड़ जाता है। इस तरीके से हम यहाँ पर इस टाइप की Nitration की रिएक्शन को पढ़ते हैं। एक बार रिएक्शन को रिवाइज कराएंगे। <clears throat> Nitration, Nitration कब होता है, Nitration मीन्स जब कंसंट्रेट एच एन ओ थ्री का एडिशन होगा, लेकिन कंडीशन क्या है, कंसं-, Nitration तभी होगा कंसंट्रेट एच एन ओ थ्री जब उसके साथ हम कंसंट्रेट एच टू एस ओ four का यूज़ कर रहे हों। तो Nitration रिएक्शन में किसके लिए पढ़ रहे हैं हम, एनिलीन के लिए पढ़ रहे हैं। तो Nitration एनिलीन का एच एन ओ थ्री और एच टू एस ओ फोर दोनों ही कंसंट्रेटेड फॉर्म में है, इसके साथ रिएक्शन कराएंगे तो एनिलीन का Nitration हो रहा है, तो इस हाइड्रोजन को रिंग से इस हाइड्रोजन को क्या करेगा, रिप्लेस करेगा, एन ओ टू जुड़ गया और वाटर मॉलिक्यूल बाहर निकल गया। फिर ये ortho meta and para product तीनों की फॉर्मेशन कराता है। ये हमारे लिए थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। तो इसकी रिएक्टिविटी को कम करने के लिए हम क्या करते हैं, नेक्स्ट स्टेप यूज़ करते हैं, एसाइलेशन। एसाइलेशन में क्या होता है, इसकी रिएक्टिविटी को हम कम करते हैं। तो एसाइलेशन में हम क्या करते हैं, एसिटिक एनहाइड्राइड का ही हम यूज़ करते हैं। तो एसिटिक एनहाइड्राइड का यूज़ करेंगे तो यहाँ से क्या होता है, C H three C O group ही हमारे पास यहाँ पर इस रिंग में जा कर के जुड़ता है। ये इंपॉर्टेंट है। एन एच एक हाइड्रोजन को रिप्लेस करा, N H C O C H three, ठीक है, और एसिड बाहर निकल जाती है। फिर हम इसकी रिएक्शन किसके साथ कराते हैं, कंसनट्रेटेड <clears throat> नाइट्रिक एसिड के साथ कराते हैं। नाइट्रिक एसिड के साथ कराने पर एन ओ टू ग्रुप यहाँ पर इस हाइड्रोजन को सबस्टेट, सब्सटीट्यूट करके यहाँ पर जुड़ जाता है। फिर हम इसका हाइड्रोलिसिस कराते हैं। हाइड्रोलिसिस कराने पर C H three C O N O H acid की फॉर्म में बाहर रिप्लेस हो जाते हैं। एन ओ टू यहाँ पर जुड़ा हुआ है और एक हाइड्रोजन यहाँ पर एन एच के साथ जुड़ जाता है तो एन एच टू बन जाता है। तो यहाँ पर हम इसको क्या पढ़ेंगे, मैट <clears throat> ये कौन सा ग्रुप है, ऑर्थो नाइट्रो एनिलीन। तो इस तरीके से हमारे पास ये प्रोडक्ट। देखिएगा हम यहाँ पे sulphonation करेंगे तो sulphonation में क्या होगा, sulphonation में ये हमारे पास बेंजीन है, तो ये बेंजीन रिंग में क्या है, एनिलीन। एनिलीन का हमने sulphonation करना है। Sulphonation means addition of concentrate H two S O four. तो ये हमारे पास sulphonation की रिएक्शन करानी है हमने। sulphonation में की रिएक्शन में H S O four H and H S O four minus, ऐसे भी हम इसको लिख सकते हैं। तो ये H क्या करेगा, अब देखिएगा रिएक्शन में हमारे पास किसके एन एच थ्री प्लस की फॉर्मेशन हो जाती है, इनटू इनटू क्या बचा हमारे पास H S O four minus, ठीक है। तो इसकी हमारे पास फॉर्मेशन होती है, आप माइनस प्लस छोड़ दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर ये पूरा का पूरा क्या होगा, ये इसके साथ एनिलीन के साथ जुड़ जाता है। और फिर हम नेक्स्ट स्टेप में क्या करते हैं, अगर इसे हम हीट करेंगे तो हीट करने पर यहाँ पर, पर से वाटर मॉलिक्यूल बाहर निकलेगा। अब वाटर मॉलिक्यूल बाहर निकलेगा तो क्या बन रहा है, एन एच टू बन जाएगा यहाँ पर, ठीक है। N H two water molecule eliminate हो रहा है तो यहाँ पर एन एच टू बन गया, तो एक हाइड्रोजन यहाँ से सबस्ट्रेट हुआ, तो क्या बचा आपके पास, एच एस ओ फोर ये बच गया आपके पास, ठीक है। तो यहाँ से एक हाइड्रोजन जा रहा है और ये एस ओ थ्री, ठीक है, और एक ऑक्सीजन यहाँ से जा रहा है, एक ऑक्सीजन यहाँ से जाएगा, एक हाइड्रोजन आपके पास यहाँ से आ रहा है, ठीक है, एक और एक, और एक हाइड्रोजन आपको यहाँ से मिलेगा, यहाँ से, ठीक है। तो क्या बचा यहाँ पर, यहाँ पर क्या बचा आपके पास, एच एस ओ थ्री बचा, ठीक है। तो ये एच एस ओ थ्री जब यहाँ पर अटैक करेगा तो यहाँ से एक हाइड्रोजन को हटाएगा, ठीक है। यहाँ से क्या करेगा, एक हाइड्रोजन को हटाएगा, एच एस ओ थ्री।
ठीक है, एच एस ओ थ्री यहाँ पर जाकर के जुड़ेगा और यहाँ से एक हाइड्रोजन रिप्लेस हो रहा है, तो यहाँ से एक ऑक्सीजन जा रहा है, तो लेकिन जब ये यहाँ पर जुड़ेगा तो यहाँ से भी क्या हो रहा है, हाइड्रोजन रिप्लेस हो रहा है। तो क्या बन जाएगा यहाँ पर, H S O three minus की फॉर्मेशन होगी, एक हाइड्रोजन यहाँ से एक ऑक्सीजन यहाँ से, जब ये यहाँ पर जुड़ेगा तो हाइड्रोजन यहाँ से इस रिंग से यहाँ से रिप्लेस करेगा, तो प्लस एच टू ओ की फॉर्मेशन होती है। अब हम इसको क्या पढ़ेंगे, ठीक है, इसको हम सल्फा नीलीन एमाइन पढ़ेंगे और ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट प्रोडक्ट है। सल्फा एनिलीन भी कह सकते हो आप, सल्फा नीलीन एमाइन कह सकते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट है और इस प्रोडक्ट का यूज़ हम एज अ ड्रग करते हैं। मीन्स कोई भी ड्रग बनाने के लिए हम इस प्रोडक्ट का यूज़ करते हैं। वो ड्रग क्या होती है हमारे पास, वो ड्रग होती है हमारे पास एंटीबायोटिक, ठीक है। एंटीबायोटिक बनाने के लिए हम सल्फा ड्रग का यूज़ करते हैं और सल्फा ड्रग अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट ड्रग है, ठीक है, क्योंकि ये ड्रग क्या करती है, एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल दोनों ही फंक्शन हमारे बॉडी में इन्फेक्शन को कॉज नहीं होने देते। बैक्टीरियल एंड वायरल इन्फेक्शन के लिए हम एंटीबायोटिक का यूज़ करते हैं, तो एज अ एंटीबायोटिक हम इन ड्रग का यूज़ करते हैं। कौन सा ड्रग, सल्फा ड्रग। तो इसको ये जो हमारे पास ये बना, इसका यूज़ हम सल्फा ड्रग को बनाने में करते हैं, तो ये इंपॉर्टेंट है हमारे पास। sulphonation में ये प्रोडक्ट की फॉर्मेशन होती है, जबकि हमने ब्रोमिनेशन में पढ़ा ऑर्थो मेटा एंड पैरा प्रोडक्ट की फॉर्मेशन होती है और उसमें हम एसाइलेशन की प्रोसेस कराते हैं उसकी रिएक्टिविटी को कम करने के लिए। जबकि हमने Nitration में भी ऐसे ही पढ़ा, ortho meta and para product तीनों अलग अलग बनते हैं हमारे पास, उसकी रिएक्टिविटी को कम करने के लिए हम Nitration की प्रोसेस करते हैं, तब हमारे पास प्रोडक्ट की फॉर्मेशन होती है। sulphonation में क्या होता है, ये पूरा का पूरा ये ग्रुप यहाँ पर रिंग में जा कर के जुड़ जाता है और फिर क्या होता है, यहाँ से जब हम इसको हीट करते हैं तो वाटर मॉलिक्यूल एलिमिनेट होता है, तो इस तरीके से हमारे पास प्रोडक्ट की फॉर्मेशन होती है। तो स्टूडेंट आपको ये रिएक्शन रेगुलर, आपके पास सब कुछ नया है, ठीक है, आपको नया लग रहा होगा, पढ़ने में हो सकता है आपको प्रॉब्लम हो रही होगी, एक बार पढ़ के आपकी समझ में नहीं आ रहा होगा। तो आप कोई भी केमिकल रिएक्शन या chemistry जब हम पढ़ते हैं, स्पेशली जब हम ऑर्गेनिक पढ़ते हैं, तो आपको एक ही टॉपिक को एक बार नहीं पढ़ना है, एक बार पढ़िए, दो बार पढ़िए, तीन बार पढ़िए और लिखने की आदत डालिएगा। chemistry में आप रिएक्शन को सॉल्व करने की आदत डालो तो आपको रेगुलर आपकी मेमोरी में फिट होता चला जाएगा। आप बिना प्रैक्टिस के आपको आएगा नहीं, प्रैक्टिस कीजिएगा, मेहनत करो, अपने टारगेट को अचीव करिए। I think कि आपको समझ में आया होगा, तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.